असलाम वैकूम, वेलकम बैक तो मैं सहनल, आज हम बात करेंगे किस तरीके से आप प्रिंट्स और पैटर्स को मिक्स करके अपना आउटफिट अच्छे तरीके से डिजाइन कर सकते हो या एक बैलेस्ट वे में डिजाइन कर सकते हो तो आपने simply एक रूल याद रखना है, that is the rule of three, यानि तीन तरह की चीज़ों को यूज करके आप एक बैलेस्ट आउटफिट डिजाइन कर सकते हैं अपने, let's say, एक floral print ले लिया किसी भी fabric में, दूसरा मैंने लिया solid का, solid जिसके पर किसी घिसम का print ना हो आपने, like they go with almost everything. तो ये हम डिपैंट करता है कि हम किस तरीके से इसको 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 कर सकते हैं, यानि जो चापो अगएरा के ओपर डिजाइनिंग होती है, बाजों के ओपर होती है, गले के ओपर होती है, यहां पे हम geometric prints या इसकी लेज से पाइपिन वो जोड़ कर झिसके कहा संका शिरी डिजाइन बनार यह भी nor गयुग अपने कपरों करने यह होते है एक ज़मैटरिक प्रिंट हम तोन टाउन कि लिए किसी भी चीज को या ब्रेक करने कि लिए हैख किया जाते है जो print itself अच्छा भी लग रहे और वो neutral वगाम भी करता है बात एक solid color की तो solid color की वज़ा से बीज़े tone down किया जाता है किसी भी print को लेक्षे कोई बहुत overpowering print है कि हम उसको print on print नहीं कर से तो जो dramatic print होते हैं वो भी हम इसी लिए use करते हैं कि they go with everything तो इसके इलावा जो गौडी किसम के prints होते हैं चाहे वो floral हो और वी किसी किसम के तो sometimes हमको tone down करने के लिए भी geometric prints के इस्तेमाल किया जाता है या sometimes laces मोग भी कुछ लोग इस्तेमाल करते हैं basically किसी किसम की break देने के लिए ताकि एक design element add किया जा सके तो ये एक simple सा formula है जिसके जरीए आप लोग अपने outfit को balance कर सकते हैं और अच्छा बाएं किसी description चेक कर ले ना वहां पर में कुछ detail में जह हो आपको बता दूंकि और कुछ product links यानि fabrics वगारा के links जह है में description में डाल दूंकी तो kindly वहां से जरूर देख लेना and yes that is all for today's video thank you so much for watching Allah Hafiz